इंडिया के ISRO ने mangalyan से अपना संपर्क खो दिया है। mangalyan जिसको कि हमारे प्यारे देश भारत ने नवंबर 2013 को 450 करोड़ की लागत से लॉन्च किया था और वो सक्सेसफुली सितंबर 2014 में मार्स पर पहुंचा था, जिसको कि चाइना और यूएसए जैसे बड़े-बड़े देशों ने भी इंडिया की खूब तारीफ की थी। हॉलीवुड मूवी से भी कम का बजट था mangalyan का। तो सोर्सेज के हिसाब से ISRO ने mangalyan से कॉन्टैक्ट खो दिया है क्योंकि उसमें फ्यूल खत्म हो गया था। पर आपको बता दूं कि इस ऑर्बिटर का एक और भी सोर्स था एनर्जी का, और वो है सोलर एनर्जी, जिससे कि इसकी बैटरी दोबारा चार्ज हो जाती थी और 8 सालों से ऐसे ही चल रहा था और बिल्कुल सही फंक्शनिंग कर रहा था। पर फिर जैसे हमारे यहाँ अर्थ पर रात हो जाती है और सूरज छिप जाता है तो वैसे ही मार्स पर भी होता है। पर इस बार जो सूरज की रोशनी है वो मार्स पर एवरेज टाइम से भी काफ़ी ज़्यादा टाइम बाद आई थी, जिसकी वजह से ऑर्बिटर चार्ज नहीं हो पाया और बैटरी डेड होने की वजह से ऑर्बिटर आउट ऑफ कंटेक्ट हो गया, क्योंकि इसमें जो बैटरी थी वो 1 घंटा 40 मिनट से ज़्यादा बिना सूरज की रोशनी से नहीं चल सकती थी और अगर बैटरी खत्म हो जाए तो उसके लिए इसमें 33 किलो फ्यूल भी था संभालने के लिए। पर अनफॉर्चुनेटली 2017 में कोई एस्टीरियड प्रॉब्लम की वजह से 20 किलो फ्यूल यूज़ हो गया था, जिसकी वजह से इसमें फ्यूल की भी काफ़ी ज़्यादा कमी हो गई थी और उससे पहले भी थोड़ा बहुत फ्यूल तो यूज़ होते रहता था। और प्राउड की बात तो ये है कि ISRO लिटरली 33 किलो फ्यूल में मंगल ग्रह पर पहुंच गया था। तो इसी बात के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दीजिए। तो आपको बता दूं कि ISRO ने इसको सिर्फ 6 महीनों के लिए भेजा था और ये 8 साल चल गया। तो अब क्या ही चाहिए, कभी ना कभी तो ऐसा होना ही था। बाकी अभी ISRO ने इसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन या अपडेट नहीं दी है, क्योंकि अभी भी कुछ परसेंट चांसेस है कि कैसे ना कैसे करके ये सोलर एनर्जी से चार्ज हो जाए और ISRO के कॉन्टैक्ट में आ जाए। तो देखते हैं कि ISRO की तरफ से कोई स्टेटमेंट आती है या नहीं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।